शांता मैं उसके बारे में कुछ कहा ही नहीं चाहती फूतनात आखिर इसका कोई सवब भी है शांता सवब यही है कि उसकी यहां कोई इज़त नहीं है बलकि वब बेकद्री की निगहा से देखी जाती है फूतनाद वह है भी इसी योग पहले तो मैं उसे प्यार करता था मगर जब से यह सुना कि उसी की बदलत मैं जैपाल यानि नकली बलभद्र का शिकार बन गया और एक भारी आफ़त में फ़स गया तब से मेरी तबियत उससे खटी हो गई शान्ता सो क्यों फूतनाद इसलिए कि वह बेगम की गुपत सहेली नन्हों से गहरी मुखबत रखती है जिपणी उननीसवा भाग बारहेवा बायान देखिये नकाब पोश्की बातचीत और इसी सबब से वह कागस का मुठ्था जो मैंने अपने फाइदे के लिए तैयार किया था गायब होके जैपाल के हाथ लग गया और उससे मुझे नुकसान पहुँचा इस बात का भी सबूत मैंने अपनी आँखों से देख लिया शान्ता सो ठीक है मैं भी दलीब शाह से यह बात सुन चुकी हूँ भूतनात इसी से अब मैं उसे अपने इस्तरी नहीं बलकि दुश्वन समझता हूँ केवल नन्दों से ही नहीं बलकि कमभ़त गोहर से भी वह दोस्ती रखती थी और वह दोस्ती पाक न थी लंबी सांस लेकर हफसोस इसी से उस खोटी का लड़गा नानग भी खोटा ही निकला शानता मुस्कुरा कर तब आप उसके लिए इतना परेशान क्यों थे क्योंकि यहाँ बात सुनने के बाद ही तो आपने उसे नकाब पोश्णों के इस्थान में देखा था फूतनात वह परेशानी मेरी उसकी महबत के सबब से न थी बलकि इस खयाल से थी के कहीं भा मुझ पर कोई नई आपत लाने के लिए तो नकाब पोश्णों से नहीं आमिली शानता ठीक है यह खयाल भी हो सकता था फूतनात फिर इसी बीच में जब उसने मुझे जंगल में गाना सुना के धोका दिया और गिरफतार करके अपने स्थान पर ले गई देखिए बीस में भाग का अंत जिसका हाल शायद तुम्हें मालुम होगा तब मेरा रंच और भी बढ़ गया शानता यहाल मुझे मालुम है मगर यह कारवाई उसकी न थी बलके इंडर देव की थी उन्होंने ही आपके साथ यह एयारी की थी और उस दिन जंगल में खोड़े पर सवार जो औरत आपको मिली थी और जिसे आपने अपनी स्त्री समझा था वह भी इंडर देव का एक एयार ही था यह बात मैं उन्हीं यानि इंडर देव की जुबानी सुन चुकी हूँ शायद आप से भी वे कहें हाँ उस दिन बंगले में जिस औरत को आपने देखा था वह बेशक नानक की मा थी वह तो खुद कैदियों की तरह यां रखी गई है मैदान की हवा क्यों कर खा सकती है दोनों कुमार नहीं चाहते थे कि प्रकट होने के पहले ही कोई उन लोगों का पता लगा ले इसलिए ये सब खेल खेले गए कुछ सोच कर आखर आपने धीडे धीडे नानक की मा का हाल पूछी लिया मैँ उसके बारे में कुछ भी नहीं कहा चाती थी अस्तु अब इससे आगे और कुछ भी न कहूंगी आप उसके बारे में मुझसे कुछ न पूछे भूत Nope नहीं नहीं यहां? क्यों लाए गई? शान्ता लाए नहीं गई बलकि उसी नंडों के यहां गिरफतार की गई उस समय नानट भी उसके साथ था भूतनाथ आश्यर और क्रोध से फिर भी उसी मंढों के यहां गई थी चान्ता जी हां भूतनाथın लंबी सांस लेकर लोग सच कहते हैं कि एयाशी का नतीजा बहुत बुरा निकलता है शांता अस्तू अब उसके बारे में मुझसे कुछ न पूछिए इंदर देव जी आपको सब कुछ पता देंगे भूतनाद हाँ ठीक है खर अब उसके बारे में कुछ न पूछूंगा जो क कि दरबार में मैंने हर नाम को हाथ में एक संदूकड़ी लिए देखा था बसंदूकड़ी कैसी थी और उसमें क्या था शांता उसमें दारोगा के हाथ की लिकी हुई बहुत सी चिठ्थिया हैं जिनके देखने से आपको निश्य हो जाएगा कि अपने दलीब शहा को व्यर हान्यों का सबूत इस देखते मिलकर ब्टोड़ मं दारोगा की मतलब ही का जहाब दिया था जिससे खोशह कर उसने कई चीठ्थियों में दलीब शहा को तरहे तरा के सबसबाग दिख लाए मगर जब दारोगा की कई चीठियां दलीब शहा ने बटोड ली तब साफ जवाब दे दिया उस समय दारोगा सहाब बहुत खबराया और सोचा की कहीं ऐसा नहो कि दलीब शहा मुझसे दुश्मनी करके मेरा भेट खोल दे अज तू किसी तरहुसे गिरफटार कर लेना चाहिए उस समय कंभखत दारोगा आपसे मिला और उसने दलीब शहा की पहली चीधियां आपको दिखा कर खुद आपगी को दलीब शहा का दुश्मन बना दिया बलकि आप ही के जरीय से दलीब शहा को गिरफ़तार भी करा लिया फूतनात ठीक है इस विशाए में मैंने बहुत बड़ा धोका खाया चांता मगर दलीब शहा को गिरफ़तार कर लेने पर भी वे चीठियां दारोगा के हाथ न लगी क्योंकि वे दलीब शहा के इस तरी के कबसे में थी अब हम लोग उन्हें अपने साथ लाए हैं जिससे दारोगा के मुकदमी में पेश करें भूतनात अस्तू अब मेरे दिल का खुटका निकल गया और मुझे निश्य हो गया कि हर नाम की कोई कारवाई मेरे खिलाफ न होगी शांता भला वहा कोई काम ऐसा क्यों करेगा जिससे आपको तकलीफ हो ऐसा ख्याल भी आपको न रखना चाहिए हम दोनों में इस तरहें की बाते हो रही थी कि किसी के आने की आख़त मालूम हुई भूतनात ने घूम कर देखा तो नानक पर निगापड़ी जब वहाँ पास आया तब भूतनात ने उससे पूझा क्या चाहते हो नानक मेरी माँ आपसे मिलना चाहती है भूतनात तो यहाँ पर क्यों न चली आई यहाँ तो कोई घैर तो था नहीं नानक सो तो वही जाने भूतनात अच्छा जाओ उसे इसी जगह मेरे पास भेज़ दो नानक बहुत अच्छा इतना कहे कर नानक चला गया और इसके बाद शानता ने फूतनात से कहा शायद उसे मेरे सामने आपसे बात चीत करना मन्जूर न हो शर्माती हूँ या किसी तरह का और कुछ खयाल हो अज तू आग या दीजिये तो मैं चली जाओ फिर फूतनात नहीं उसे जो कुछ कहना होगा तुम्हारे सामने ही कहेगी तुम चुपचाब बैठी रहो शानता संबव है कि वहाँ मेरे रहते यहां न आवे या उसे इस बात का खयाल हो कि तुम मेरे सामने उसकी बेज़ज़ती करोगे फूतनात हो सकता है मगर कुछ सोच के अचा तुम जाओ इतना सुनकर शानता वहां से उठी और बंगली की तरफ रवाना हुई इस समय सूर्य अस्थ हो चुका था और चारो तरफ से अंधेरी जुकी आती थी साथवा बायान इंद्रदेव का यहरस्थान बहुत बड़ा था इस समय यहां जितने आदमी आई वोए हैं उन मेंसे किसी को किसी तरह की भी तकलीफ नहीं हो सकती थी और इसके लिए रभंद भी बहुत अच्छा कर रखा था और तों के लिए एक खास कमरा मुकरर किया गया था मगर राम देई, नानक की माँ की निगरानी की जाती थी और इस बात का भी बंदुबस्थ कर रखा गया था कि कोई किसी के साथ दुश्मनी का बरताव ना कर सके महराज सुरेंडर सिहंग, भी रेंडर सिहंग और दोनों कुमारों के कमरे के आगे पहरे का पूरा पूरा इंतजाम था और हमारे लोग भी बराबर चौकन ने रहा करते थे यह दो भी भूतनात एकांट में बैठा हुआ अपने इस्तरी से बातें कर रहा था मगर यहां बाद इंद्र देव और देवी सिहिंग से चिपी हुई न थी जो इस समय बागीचे में टहलते हुए बातें कर रहे थे इन दोनों के देखते ही देखते नानक फूतनात की तरफ गया और लोट आया इसके बाद फूतनात के इस्तरी अपने देरे पर चली गई और फिर रामदेई अर्थात नानक की मा फूतनात की तरफ जाती हुई दिखाए बड़ी उस समय इंद्र देव ने देवी सिहिंग से कहा सीह जी देखिए फूतनात अपनी पहली इस्तरी से बात चीत कर चुका है अब उसने नानक की मा को अपने पास बुलाया है शांता की जुबानी उसकी खुटाई का हाल तो उसे जरूर मालुम होई गया होगा इसलिए ताज्जब नहीं कि वह खुस्से में आकर रामदे के हाथ पैर तोड़ डाले देवी ऐसा हो तो कोई ताज्जब की बात नहीं है मगर उस औरत ने भी तो सजा पाने के ही लायक काम किया है इंद्र देव ठीक है मगर इस समय उसे बजाना चाहिए देवी तो जाएए वहाँ छिपकर तमाशा देखिए और मौका पढ़ने पर उसकी सहायता कीजिए मुस्कराकर आप ही आग लगाते हैं और आप ही बुझाने दौरते हैं इंद्र देव हसकर आप तो दिल लगी करते हैं देवी दिल लगी काहे कि क्या आपनों से गिरफतार नहीं कराया है और अगर गिरफतार कराया है तो क्या इनाम देने के लिए इंद्र देव मुस्कुराते हुए तो आपकी राह है कि इसी समय उसकी मरमत की जाए देवी चाहिए तो ऐसा ही जी मैं आवे तो तमाशा देखने के लिए चलिए कहिए तो मैं आपके साथ चलू इंदर देव नहीं नहीं ऐसा ना होना चाहिए भूतनात आपका दोस्त है और अब तो नातेदार भी आप ऐसे मौके पर उसके सामने जा सकते हैं जाईए और से बचाईए मेरा जाना मुनासिब न होगा देवी हसकर तो आप चाहते हैं कि मैं भी भूतनात के हाथ से दो एक घुसे खालूँ अच्छा सहाब जाता हूँ आपका हुक्म कैसे ठालूँ आज आपने बड़ी बड़ी बातें मुझे सुनाई हैं इसलिए आपका एहसान भी तो मानना होगा इतना कहते हुए देवी सिंग पेलों की आर देते हुए फूतनात की तरफ रवाना हुए और जब ऐसी जगह पहुँचे जहां से उन दोनों की बातें बहु भी सुन सकते थे तब एक चटान पर बैठ है और सुनने लगे कि वे दोनों क्या बातें करते हैं भूतनात खेर अच्छाई हुआ जो तुम यहां तक आ गई मुझसे मुलाकात भी हो गई और मैं लामा घाटी तक जाने से बच गया मगर यहां तो बताओ कि अपनी सहेली नन्नों को यहां तक क्यों न लेती आई मैं भी जरा उससे मिलके अपना कलेजा ठंडा कर लेता रामदेई नन्नों बेचारी पर क्यों अक्षेप करते हो उसने तुम्हारा क्या बेगाड़ा है और वहां यहां आती ही काहे को क्या तुम्हारी लॉंडी थी व्यर्थी एक आदमी को बदनाम और दिक करने के लिए लोग तूटे पड़ते है फूतनाथ उभरते हुए घुस्से को दबा कर छी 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 वो बेचारी हमारी लॉंडी क्यों होने लगी लॉंडी तो तुम उसकी थी जो जख मारने के लिए उसके घर गई थी रामदेई आचल से आसों पोंचती हुई मगर मैं उसके यहां गई तो क्या पास किया मैं पहले ही नानक से कहती थी कि जाकर पूछाओ तब मैं नन्नो के यहां जाओं नहीं तो कहीं विर्थी बात का बतंगर ना बन जाए मगर लड़के ने नमाना और आखिर वही नतीजा निकला बदमाशों ने वहां पहुँचकर उसे भी बेज़ज़द किया और मुझे भी बेज़ज़द करके यहां तक घसी लाए उसके सिर्थ छूटे ही कलंक थोप दिया कि वह बेगम की सहेली है इतना कहकर रामदेई नक्रे के साथ रोने लगी भूतनाद तुमने पहले भी कभी उसका जिक्र मुझसे किया था कि वह तुम्हारी नातिदार है या मुझसे पूझकर कभी उसके यहां गई थी रामदेई एक दफे गई सो यहां गती हुई और जाती तो नमालूम क्या होता भूतनाद जो लोग तुझे यहां ले आए हैं वे बदमाश थे रामदेई बदमाश तो कहे ही जाएंगे जो विर्थ दूसरों को दुख दे वे ही तो बदमाश होते हैं और क्या बदमाशों के सिर पर सींग होती है तुमारी अकल पर पत्थर पड़ गया है कि जो लोग तुमारी बेज़दी किये ही जाते हैं उन्हीं के लिए तुम जान दे रहे हो नमालूम तुम्हें ऐसी क्या गरच पड़ी हुई है भूतनाद ठीक है यही राय लेने के लिए तो मैंने तुम्हें यह एक आंट में बुलाया है मगर तुम्हारी राय होगी तुम्हें देखते देखते हैं लोगों से बदला लिलूँगा क्या मैं कमजोर यद दब्बू हूँ राम देई जरूर बदला लेना चाहिए अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो मैं समझूंगी कि तुम से भड़कर कमीना कोई नहीं है इतना सुनकर भूतनात को बेहिसाब और उससा चुड़ाया मगर फिर भी उसने अपने क्रोथ को दबाया और कहा आचा तो अब मैं ऐसा ही करूँगा मगर यहाँ तो बताओ कि शेर की लड़की गौहर से तुमसे एक ख्यानाता है रामदेई उस मुसल मालिन से मुझसे ख्यानाता होगा मैंने तो उसकी सूरत भी नहीं देखी भूतनात लोग तो कहते हैं कि तुम उसके यहाँ भी आती जाती हो और मेरे बहुत से भेट तुमने उसे बता दिये है रामदेई सब छूट है यह लोग बात लगाने वाले जैसे ही धूरत और पाजी है वैसे ही तुम सीधे और बेवकूफ हो अब भूतनात अपने गुस्से को बरदाश्ट ना कर सका और उसने एक चपत रामदेई के गाल पर ऐसे जमाई के वद दिल मिला कर जमीन पर लिड़ गई मगर उसे चिलाने का साहस्ना हुआ कुछ देर बाद वा उट बैटी और भूतनात का मुह देखने लगी भूतनात कमीनी हरामजादी जिन के लिए मैं जान तक देने को तयार हूँ उन्ही लोगों की शान में तैं ऐसी बात हैं कह रही है जो एक पराय को भी कहना उचित नहीं है और जिसे में एक सायथ के लिए भी बरदाश्ट नहीं कर सकता ले समझ ले और कान खोल कर सुन ले के तेरे हाथ की लिखी वच्चीठी मुझे मिल गई है जो तुने चांद वाले दिन कौहर के यहां मिलने के लिए नंढ़ों के पास भेजी थी और जिसमें तुने अपना पारिचे कराना की चैन चैन दिया था बस इसी से समझ ले के तेरी सब कले खुल गई और तेरी बेमानी लोगों को मालूम हो गई अब तेरा नकरे के साथ रोना और बाते बना कर अपने को बेकसूर साबित करना व्यर्थ है अब तेरी महबत एक रती बराबर मेरे दिन में नहीं रह गई और तुझे उस जहरीली नागी से भी हजार दर्जे बढ़ के समझने लग गया जिसे खुबसूरत होने पर भी कोई हाथ से छुने तक का सहस नहीं कर सकता मुझे आज इस बात का सखत रंज है कि मैंने तुझे इतने दिन तक प्यार किया और इस बात की तरफ कुछ भी धैन ना दिया कि उस मुहबबत, एयाशी और शौक का नतीजा एक ना एक दिन जरूर भयानक होता है जिसे छिपाने की जरूरत समझे जाती है और जिसका जाहिर होना शर्मिंदगी और बेहायाई का सबब समझा जाता है मुझे इस बात का अफसोस है कि तुझसे अनुचित सम्मंध रखकर मैंने उस उचित सम्मंध वाली का साथ छोड़ दिया जिसकी जूतियों की बराबरी भी तू नहीं कर सकती यह यह कहना चाहिए कि तेरे शरीर का चमड़ा जिसकी जूतियों में भी देखना मैं पसंद नहीं कर सकता मुझे इस बात का दुख है कि नागर या मायारानी के कबजे से तुझे चुड़ानी के लिए मैंने तरह तरह के ढूंग रचे और इसका दम भर के लिए भी विचार न किया कि मैं उस क्षय रोग को अपनी चाती से लगाने का प्रबंध कर रहा हूँ जिसे पहली ही अवस्था में ईश्वर की ख्रीपा ने मुझे से अलग कर दिया था ये बातें तु अपने लिए ही न समझ बलकि अपने जाई नानक के लिए भी समझ कर मेरे सामने से उठचा और उसे भी कह दे कि आज से मेरे सामने आकर मेरी जूतियों का शिकार न बने यदि मेरे पुराने विजार न बदल गए होते और उन दिनों की तरहां आज भी मैं पाप को पाप न समझता होता तो आज तेरी खाल खिंचवा कर नमक और मिर्च का उबटन लगवा देता मगर खेर अब इतना ही कहता हूँ के मेरे सामने सोट जा और फिर कभी अपना कालम हूँ मुझे मत दिखाई हो जिस कुल को तु पहले कलंक लगा चुकी है अब भी उसी कुल की बदनामी का सबब बनकर दुनिया की हवा खा रामदेई के पास भूतनात की बातों का जवाब न था वा अपनी पुरानी जीठी का सच्चा पारिचय सुनकर बदहवास हो गई और समझ गई कि उसके अच्छे नसीब के पहिये की धुरी तूट गई जिसे वा किसी तरह भी बना नहीं सकती वा अपने धड़कते हुए कलेजे और काफते हुए बदन के साथ भूतनात की बातें सुनती रही और अंट में उठने का साहस करने पर भी अपनी जगह से नाहिल तकी मगर भूतनात वहां से उठखड़ा हुआ और बंगले की तरफ चल पड़ा थोड़ी ही दूर गया होगा के देवी सिहिंग से मुलाकात हुई जिसना उसका हाथ पकड़ लिया और कहा भूतनात शाबाश शाबाश जो कुछ नेक और बहादूर आदमियों को करना चाहिए इस समय तुमने वही किया मैं छिपकर तुम्हारी सब बाते सुन रहा था अगर तुम कोई बेजा काम करना चाहते तो मैं तुम्हें जरूर रोकता मगर ऐसा करने का मौका ना हुआ जिसे मैं बहुत खुश हूँ अच्छा जाओ अपने कमरे में आराम करो मैं इंद्रदेव के पास जाता हूँ आच्वा बायान रात पहर भर से ज्यादे जा चुकी है एक सुन्दर सजे हुए कमरी में राजा गुपाल सींग और इंद्रदेव बैठे है और उनके सामने नानक हाथ जोड़े बैठा दिखाई देता है गुपाल नानक सी ठीक है यद भी इन बातों में तुमने अपनी तरफ से कुछ नमक मिर्च जरूर लगाया होगा मगर फिर भी मुझे कोई ऐसी बात नहीं जान पड़ती जिससे भूतनात को दूशी ठेराओ उसने जो कुछ तुम्हारी मां से कहा सच कहा और उसके साथ जैसा बरताव किया वहाँ उचे दी था इस विशाय में मैं फूतनात को कुछ भी नहीं कह सकता और न अब तुम्हारी बातों पर भरूसा ही कर सकता हूँ बड़े अफसोस की बात है कि मेरी नसीहत ने तुम्हारे दिल पर कुछ भी असर ना किया और अगर कुछ किया भी तो वह दो-चार दिन बात जाता रहा अगर तुम अपनी मा के साथ नन्धो के मकान में गिरफतार न हुए होते तो कदाचित मैं तुम्हारे थोके में आ जाता मगर अब मैं किसी तरह भी तुम्हारा साथ नहीं दे सकता नानक मगर आप मेरा कुसूर माफ कर चुके हैं और इंद्रदेव नानक से अगर तुम उस माफी को पाकर खुश हुए थे तो फिर पुराने राते पर क्यों कर गए और पुना अपनी मा को लेकर नन्धो के पास क्यों पहुँँचे तुम्हें बात करते शर्म नहीं आती मगर अब भूतनात की तरह मैं भी तुम्हारी सूरत देखना पसंद नहीं करता और नब भूतनात को इस विशाय में कुछ कहना चाहता हूँ इंद्रदेव ने तुम्हारे साथ इतनी ही रियायत की सो बहुत किया कि तुमको यहां से निकल जाने की आग्या दे दी नहीं तो तुम इस लायक थे के जन्म भर कायद में पड़े सड़ा करते नानक जो आग्या मगर मेरे पिता से इतना तो दिला दीजिये के मेरी माँ जन्म भर खाने पीने की तरफ से बेफिक्र रहे इंद्रदेव अब एक कमीने तुझे या कहते शरम नहीं मालम होती इतना बड़ा होके भी तु अपनी माँ के लायक दाना पानी नहीं चुटा सकता खेर अब तुझे आखिरी मरतबे कहा जाता है कि अब हम लोगों से किसी तरह की उम्मेद न रख और अपनी माँ को साथ लेकर यहां से चला जा फूतनात ने भी मुझे ऐसा ही कहने के लिए कहला भेजा है इतना कहकर इंद्रदेव ने ताली बजाई और साथ ही अपनी एयान सर्यू सिहिंग को कमरे के अंदर आते देखा इंद्रदेव सर्यू से फूतनात कहा है सर्यू नम्मर पांच के कमरे में देवी सिहिंग जी से बातें कर रहे है वे दोनों यहां आई भी थे मगर यहां सुनकर के नानक यहां बैठा हुआ है पिछले पैर लोट गए इंद्रदेव अच्छा तुम जाओ और उन्हें यहां बुला लाओ सर्यू जो आग्या परन्तु मुझे आशा नहीं है के वे लोग नानक के रहते यहां आवेंगे इंद्रदेव अच्छा तो मैं खुद जाता हूँ गोपाल हाँ तुमारा ही जाना ठीक होगा देवी सींग को भी बुलाते आना इंद्रदेव उठकर चले गए और थोड़ी ही देर में भूतनात तथा देवी सींग को साथ लिये हुए आ पहुँचे गोपाल भूतनात से क्यों साहब आप यहां तक आकर लौट क्यों गए भूतनात योही मैंने समझा कि आप लोग किसी खास बात में लगी हुए है गोपाल अच्छा बैठिये और एक बात का जवाब दीजिए भूतनात कहिए गोपाल रामदेई और नानक के बारे में आप क्या हुकमत देते हैं भूतनात महाराज ने क्या आग्या दी है गोपाल उन्होंने इसका फैसला आप ही के उपर छोड़ा है भूतनात फिर जो राय आप लोगों की हो मैंने तो इन दोनों के बारे में इसकी माँ को हुकमत सुना ही दिया है गोपाल इनके कुसूर को तो आप सुनी चुके होंगे भूतनात पिछले कुसूरों को तो मैं सुनी चुका हूँ हाँ नया कुसूर सिर्फ इतना ही मालूम हुआ है कि ये दोनों नन्हों के यांगिर अफ़तार हुए है गोपाल इसके अद्रिक तो एक बात और है भूतनात वह क्या गोपाल यहीं कि ये दोनों अगर खाली हाथ न होते तो बेचारी शांता को जान से मालालते इतने ही में नानक बोल उठा नहीं नहीं ये आपके जासूसों ने हमारे उपर छुटा हिल्साम लगाया है फूतनात अगर गहा बात है तो मैं इसे हाथ कड़ी से खाली क्यों देखता हूँ इंद्रदेव इसलिए कि हमारे हाथे के अंदर ये लोग कुछ कर नहीं सकते जब ये लोग यहां गिरफ्तार होकर आए तो कुछ दिन तक तो भलमंसी के साथ रहे मगर आज इनकी नियत बिगडी हुई मालूम पड़ी भूतनाद खर अब आप ही इनके लिए हुक्म सुनाईए मगर इंद्रदेव आप यहां न समझेगा कि इन लोगों के बारे में मुझे किसी तरह का रंज है मैं सच कहता हूँ कि इन दोनों का यहां आना मेरे लिए बहुत अच्छा हुआ मैं इन लोगों के फेर में बेतरहां भसा हुआ था आज मालूम हुआ कि ये लोग जहर हला हल से भी बढ़े हुए है अस्तू आज इन लोगों से पीछा चुड़ा कर मैं बहुत ही प्रसन हुआ मेरे सिर से बोचा उतर गया और अप मेरी जिन्दगी खुशी के साथ बीतेगी आपका कहना सच निकला अर्थात इनका यहां आना मेरे लिए खुशी का सबब हुआ अच्छा यहां बताईए कि ये अगर इसी तरह छोड़ दिये जाएं तो आपके खजाने को तो किसी तरह का नुकसान नहीं पहुँचा सकते जो लामा घाटी के अंदर है फूतनात कुछ भी नहीं और लामा घाटी के अंदर जेवरों के अत्रिक्त और कुछ है भी नहीं सो जेवरों को मैं वहां से मंगवा ले सकता हूँ अगर सिर्फ नानक की मां के जेवरों से आपका मतलब है तो वह अब मेरे कबजे में है क्योंकि नन्नों के यहां वो बिना जेवरों के नहीं गई थी भूतनाद बस तो मैं उस तरफ से बेफिक्र हो गया यह दिपि उन जेवरों की मुझे कोई परवाह नहीं है मगर उसके पास मैं एक कोड़ी भी नहीं छोड़ा चाहता इसके अत्रिक्त यहां भी जरूर कहूंगा कि अब ये लोग सूखा छोड़ देने लायक नहीं रहे इंद्रदेव खेर जैसी राय होगी वैसा ही किया जाएगा इतना कहकर इंद्रदेव ने पुनह सर्यू सिहिंग को बुलाया और जब वह कमरे की अंदर आगया तो कहा थोड़ी देर के लिए नानक को बाहर ले जाओ नानक को लिए हुए सर्यू सिहिंग कमरे के बाहर चुला गया और इसके बाद चारो आदमी विचार करने लगे कि नानक और उसकी मां के साथ क्या बरताव करना चाहिए देर तक सोच विचार कर यही निश्य किया कि उन दोनों को देश से निकाल दिया जाए और कह दिया जाए कि जिस दिन हमारे महराज की अमलडारी में दिखाई दोगे उसी दिन माला ले जाओगे इस हुक्म पर महराज से आगया लेने की इन लोगों को कोई जरूरत ना थी क्योंकि उन्होंने सब बातें सुन सुना कर पहले ही हुक्म दे दिया था कि भूतनात किया गया नुसार काम किया जाए अस्तू नानक कमरे के अंदर बुलाया गया और इसके बाद रामदे भी बुलाई गई जब दोनों इकठे हुए तो उन्हें हुक्म सुना दिया गया यह हुक्म यदपी साधरर मालूम होता है मगर इन दोनों के लिए ऐसा ना था जिने भूतनात की बदलत शाह खरजी की आदत पड़ गई थी नानक और रामदे की आँखों से आंसे उजा दी था जब इंदर देव ने सर्यू सिहिंग को हुक्म दिया के चार आत्मी इन दोनों को ले जाएं और माहराज की सरहत के बाहर करावें सर्यू सिहिंग दोनों को लिए वे कमरे के बाहर निकल गया भूतनात सिर से बोज उत्रा और कमख्तों से तीछा चूटा अच्छा पतलाईए कि कल क्या क्या होगा गोबाल माहराज ने तो यही हुक्म किया है कि कल यहां से डेरा कुच किया जाए और तिलिस्म की सेर करते हुए चुनार घर पहुँचे चमपा, शांता, हरनाम सिंग, भरत सिंग और दलीब चहा वगेरा बाहर की रहा से चुनार भेज दिये जाए यदि हमारे किसी आयार की भी इच्छा हो तो उनके साथ चला जाए फूतनात ऐसा कौन बेवकूफ होगा जो तिलिस्म की सेर छोड़के उनके साथ जाएगा देवी सभी कोई ऐसा ही कहते हैं भूतनात हाँ, यहां तो बताईए कि मैंने नानत को जब दरबार में दिखा था तो उसके हाथ में एक लपेटी तस्वीर थी अब वत तस्वीर कहा हैं और उसमें क्या बात थी इंद्रदेव वह कागस जिसे आप तस्वीर समझे हुए हैं मेरे पास है आपको दिखाऊंगा असर में वह तस्वीर नहीं है बलके नानक ने उसमें एक बहुत बड़ी दरखात लिखकर तयार की थी जो दरबार में आके पेश किया चाहता था मगर ऐसा करना सका भूतनाथ उसमें लिखा क्या था इंद्रदेव जो लोग उसे गिरफतार कर लाए हैं उनकी शिकायत की सिवाय और कुछ भी नहीं साथी इसके उस दरखात में इस बात पर बहुत जोड़ दिया गया था कि कमला की मां वास्तों में मर गई है और आज जिस शानता को सब कोई देख रही हैं वा वास्तों में नकली है भूतनाथ वहरे शैतान कुछ सोचकर तो शायद वह दरखास्त महराज के हाथ तक नहीं पहुँची एंदर देव क्यों नहीं मैंने जान भूच कर ऐसा करने का मौका दिया वारात को पहरे वालों से इत्तिला करा कर खुद महराज के पहुँचा और उनके सामने वह दरखास्त रख दी उस समय महराज ने मुझे बुलाया और मुझी को वह दरखास्त पढ़ने के लिए दी गई उसे सुनकर महराज ने मुस्कुरा दिया और इशारा किया कि वह कमरे के बाहर निकाल दिया जाए क्योंकि इसके पहले मैं शान्ता और हरनाम सिंग का पूरा पूरा हाल महराज से अर्ज कर चुका था फूतनात अच्छा मुझे भी वह दर्खास दिखाईएगा इंदरदेव उंगली से इशारा करके वह कार्निस के उपर पढ़ी हुई है देख लीजिए फूतनात ने दर्खास उतार कर पढ़ी और इसके बाद कुछ देर तक उन लोगों में बातचीत होती रही